हेलो गाइस, कैसे हो आप सब दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों RCB ने दूसरे मैच में IPL 2024 में अपनी पहली जीत हासिल कर ली है। सारे ही फैंस जो है इस टाइम कुछ इस सिचुएशन में चले गए हैं। तो virat kohli के शानदार 77 रनों की मदद से, इसके अलावा Dinesh Karthik और mahipal Lomror के फिनिशिंग टच के साथ RCB ने दो अहम अंक हासिल कर लिए हैं IPL 2024 में। लेकिन इस जीत के बाद टीम के लिए कुछ बहुत ही बड़ी खुशखबरी आई है, जिसके बारे में हम आगे जानेंगे। सारी जानकारी आपको डिटेल में देने वाला हूं। तो भाइयों, अगर आप भी यार चैनल पर नए आए हो तो इसे आज से Subscribe करके बेल आइकन को भी दबा कर रख लीजिएगा, ताकि ऐसे ही हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। सबसे ज़रूरी बात यह है कि Only RCB के ही नाम से हमारा Telegram Channel भी है। अगर यार उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाओ लिंक पर क्लिक करो और ज्वाइन करके रख लो। अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो दोस्तों आप कहीं ना कहीं RCB टीम की सारी अपडेट्स मिस करोगे, इसलिए फटाफट ज्वाइन कर लो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों RCB ने टॉस जीतकर दूसरे मैच में गेंदबाजी करने का फैसला किया। गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी करते हुए पंजाब की टीम को मात्र एक सौ छिहत्तर रनों पर रोक दिया, जिसके बाद जो है RCB थोड़ी सी लड़खड़ा गई थी, मगर अंत में Dinesh Karthik ने शानदार पारी खेलते हुए टीम को मैच जिता दी। गेंदबाजी में सिराज ने अच्छी गेंदबाजी की, यश दयाल ने अच्छी गेंदबाजी की, अल्जारी जोसेफ थोड़े से महंगे साबित हुए वापस से, लेकिन इनके अलावा दोस्तों Maxwell ने दो विकेट लेकर टीम को मैच में बनाए रखा गेंदबाजी के दौरान। जिसके बाद जो है बल्लेबाजी में थोड़ी सी लड़खड़ाई थी टीम। virat kohli ने अंत तक खेला, अंत में मैच को फिनिश नहीं कर सके, आउट हो गए। मगर कार्तिक के 10 गेंदों में 28 रनों की शानदार पारी की वजह से RCB टीम को जीत मिल गई। और ऐसा इंपैक्ट प्लेयर खेलने आया mahipal Lomror ने भी 8 गेंदों में 17 रनों की शानदार पारी खेली, जिसमें दो चौके और एक छक्का भी लगाया। तो इन दोनों ने ही कहीं ना कहीं RCB टीम को मैच में वापस लाया और टीम को मैच जिताया। मैच के बाद सबसे बड़ी खुशखबरी यही है कि किंग kohli का बल्ला बोलना शुरू हो गया है। पिछले मैच में थोड़े से फेल साबित हो गए थे, लेकिन दोस्तों इस मैच में उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि आने वाले मैचेस में वो गेंदबाजों की जमकर खबर लेने वाले हैं। इस मैच में शानदार पारी खेलते हुए मात्र उनचास गेंदों में सतहत्तर रन ठोक दिए, जिसमें ग्यारह चौके और दो छक्के लगाए। फैंस यही उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले मैचेस में भी kohli जो है ऐसी ही पारियां खेलेंगे और RCB टीम को इस बार चैंपियन बनाने के लिए भरपूर प्रयास करेंगे, खासकर अपनी बल्लेबाजी से। फैंस ये भी चाहेंगे कि जल्द से जल्द faf duplesis और Maxwell का भी बल्ला बोले, जिससे RCB आने वाले मैचेस में अच्छी बल्लेबाजी करे। इसके अलावा दोस्तों दूसरी बड़ी खुशखबरी ये है कि cameron green का सचमुच में नंबर तीन पर प्रमोशन हो गया है। अगर आप मेरे चैनल को लगातार फॉलो करते हैं तो दोस्तों मैंने इस मुकाबले से पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने ये बात किया था कि cameron green को नंबर तीन पर RCB टीम खिला सकती है और वही हुआ। इस मैच में cameron green जो है मैं नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आए। पाटीदार को जो है टीम ने नीचे प्रमोट किया, उन्हें चार नंबर पर खिलाया, पांच पर Maxwell आए थे और नंबर तीन पर cameron green जो है बल्लेबाजी करने के लिए आए थे। ये खुशखबरी है, भले इस मैच में उनका बल्ला ना चल पाया हो, लेकिन दोस्तों ग्रीन ने जो है मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हुए नंबर तीन पर काफ़ी सारे रन्स बनाए हैं। तो ऐसे में RCB टीम उन्हें नंबर तीन पर ही चांस देना चाहेगी। ये थी हमारी वीडियो RCB टीम की जीत पर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में और खबरों के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thanks for watching दोस्तों।